अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं nankhatai, बेकरी स्टाइल की nankhatai. उसके लिए सबसे पहले मैं थर्ड फोर्थ कप ghee, अच्छा ghee जो है वो इसी कंसिस्टेंसी का लीजिएगा, ना बहुत ज़्यादा जमा हुआ और ना ही पिघला हुआ, बिल्कुल इसी तरह सा थोड़ा सा लिक्विड सेमी लिक्विड लीजिएगा। थर्ड फोर्थ कप ghee लिया, ये देखिए ghee की कंसिस्टेंसी देख लें कैसी होनी चाहिए, इसी तरह होना चाहिए, बिल्कुल मेल्ट भी नहीं लीजिएगा और बहुत ज़्यादा सॉलिड भी नहीं लीजिएगा कि वो पिघल ही नहीं रहा। ये थर्ड फोर्थ कप मैंने लिया है ghee और उसमें एक कप ली है शुगर। अब इन दोनों को मैं बिल्कुल उस वक्त तक बीट करूँगी जब तक जो है ये फ्लफ़ी सा मिक्सचर ना बन जाए। चलिए अब हम इसे बीट करते हैं, बीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। छोटी इलायची को बीट किया, उसके बाद मैंने ये लिया है सवा कप, यानी कि एक कप और वन फोर्थ कप और maida लिया है। ये सब छना हुआ है, ठीक है, इसको छान लेंगे। सवा कप maida डाला, हाफ कप ये हमने लिया है बेसन, ये भी छना हुआ है। बेसन में लम्स बहुत होते हैं, लिहाजा सब का चीज़ों का छान के यूज़ करना ज़रूरी है। और ये लिया है वन फोर्थ कप सूजी, ये डाला सारी चीज़ें ड्राई इंग्रेडिएंट। अब ये इसमें जो है ये हाफ कप baking powder और एक चुटकी baking soda, baking soda जो है वो कम लेते हैं। ये सब अच्छे तरीके से डाल के इसको हम स्पैचुला से फोल्ड करेंगे सारा और मिक्स करके इसको अच्छे तरीके से। शुरू में आपको लगेगा कि बहुत ही आ, ये कैसे डो बनेगा, लेकिन इसमें पानी का और दूध का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। ये अपना ghee जो है आखिर ये मिक्स हो जाएगा तो मुझे हाथ से गूंदना पड़ेगा। हाथ की जो ये गर्मी होती है इससे फिर ghee पिघलेगा और इसका डो बनेगा, तो वो थोड़ा सा स्क्रम्बल होगा, लेकिन ये कि आहिस्ता आहिस्ता जब कराते रहें, करते रहेंगे, इसको डो बनाते रहेंगे तो ये जो है बिल्कुल चिकना सा डो बन जाएगा। ये देखें ये इस तरह स्क्रम्बल सा हो गया है थोड़ा सा। अभी आप इसको इसी तरह करते रहेंगे, डो के फॉर्म में आ जाएगा। हल्के हाथों से, हल्के हाथों से इसे गूंदते रहेंगे, आहिस्ता आहिस्ता डो बनाते रहेंगे और ये बिल्कुल चिकनी फॉर्म में, डो की फॉर्म में आ जाएगा। इसके अंदर ना दूध शामिल करना है ना पानी शामिल करना है कि आप परेशान हो गए कि बन तो नहीं रहा तो आप दूध या पानी शामिल कर, कुछ भी नहीं। अगर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, वैसे तो ये बन जाएगा, तो आप टू टेबल स्पून इसमें ghee और डाल सकते हैं बस। अगर पानी डाला आपने या दूध डाल दिया तो फिर इसका टेक्सचर जो है वो सही नहीं रहेगा। अब इसको आहिस्ता आहिस्ता गूंदते रहेंगे और इसका डो बन जाएगा।
ये देखें व्यूअर्स, ये डो बन के तैयार हो गया। इसमें ना मैंने पानी शामिल किया है और ना ही दूध। बस यह थोड़ा सा सब्र करके परेशान मत हो कि आप परेशान हो के उसमें शाम दूध और पानी कर दें, नहीं तो सारा आपका टेक्सचर जो है वो ख़राब हो जाएगा। ये देखें, ये डो बन गया है। इसी तरह का डो चाहिए होता है nankhatai के लिए, इसलिए कि वो थोड़ी सी भुरभुरी सी होती है ना, तो इसी तरह ये डो बन गया। अब मैं इसके बनाऊंगी छोटे छोटे गोल गोल पेड़े और फिर उसको बेकिंग ट्रे में रखेंगे। अभी मैं बेकिंग ट्रे तैयार करती हूँ, उसके बाद पहले डो तैयार हुआ है। ये देखें, डो बिल्कुल स्मूथ सा डो तैयार हो गया है। ये देखें, इस तरह छोटी छोटी गोलियां लेकर और बिल्कुल चिकना सा, इसमें क्रैक ना हो, ठीक है। अब ये इस तरह nankhatai का शेप दे के, और ये नॉन स्टिक मेरा पैन है, इसमें मैं रखती जा रही हूँ। और अगर नॉन स्टिक नहीं हो, इसी तरह इस तरह का हो, तो इसमें आप बटर पेपर ज़रूर लगा लीजिएगा ऑयलिंग करके। मैं इसमें बटर पेपर लगाती हूँ। पहले आप ये नॉन स्टिक, ये जो ये सारी nankhatai तैयार करके रखें। बस इस तरह मैं सारी nankhatai तैयार करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह मैंने पैन में इसको सेट कर दिया। अब मैं इसके ऊपर लगाऊंगी अंडे की, एक अंडा फेंट के, सफ़ेदी और जर्दा जर्दी मिक्स है, इसके ऊपर करके इसके ऊपर लगाऊंगी। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा nankhatai के ऊपर। और चाहें तो आप इसके ऊपर पिस्ता या फिर कोई बीज जो होती ना, चारों मगज़ बीज बीज लगा सकते हैं, तिल लगा सकते हैं, जो भी आपको इसमें चाहिए खाने के लिए वो फ्लेवर आप इसमें लगा सकते हैं। और अंडे का ब्रश ज़रूर करिएगा ताकि इससे कलर अच्छा आएगा। अब मैं इस ट्रे को उठा के 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दूंगी। ये फ्रिज में रखना ज़रूरी है, इससे फ्रिज में रखने से ही इसमें क्रैक पड़ेगा। जो बेक nankhatai में जो क्रैक होता है वो इसी इसको जब हम फ्रिज में रखेंगे तो ही आएगा। अब मैं इसको 20 मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ। 20 मिनट के बाद फिर मैं इसे बेक करूँगी 180 डिग्री पे 20 मिनट्स 20 मिनट्स के लिए बेक करूँगी और बेक होने के बाद फिर आपको दिखाती हूँ।
ये देखें व्यूअर्स, ये nankhatai रेडी हो गई है और ये देखें कितना खूबसूरत इसका कलर आया है। खाएं इसको और खाने के बाद मुझे बताइएगा इसका टेस्ट कैसा लगा और घर में बेकरी जैसी nankhatai तैयार करें मेरी रेसिपी से। अल्लाह हाफिज़।